हेलो बच्चों, कैसे हो? <clears throat> तो आज फिर से आ गए हैं एक नई वीडियो के साथ। आज करेंगे हम नाइन पॉइंट दो। तो वीडियो के एंड तक बनी रहिएगा। अगर वीडियो पसंद आती है आपको तो like, share एंड चैनल को subscribe ज़रूर करिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि हमारी हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। तो बच्चों आज करेंगे हम नाइन पॉइंट दो। जैसे कि आप देख सकते हैं, हमें बताया गया है फर्स्ट क्वेश्चन में निम्नलिखित एक पदी युग्मों का गुणनफल ज्ञात कीजिए। जैसा कि कल मैंने मतलब पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि गुणनफल कैसे करते हैं, ठीक है। मतलब एक पदी क्या होती है मैंने ये आपको पहले बता दिया पिछली वीडियो में। तो आज हम करेंगे मल्टीप्लाई, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो बच्चों हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन में ये है, हमें क्या करना, मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे चार की मल्टीप्लाई हमें करनी है सात पी के साथ, तो क्या आंसर आएगा हमारा, सात चौके अट्ठाईस। तो अट्ठाईस और मल्टीप्लाई में क्या है पी, तो पी एज इट इज़. तो आंसर क्या हुआ, अट्ठाईस पी। अगला क्वेश्चन देखो, जैसे सात चौके अट्ठाईस, यहाँ क्या है माइनस, तो क्या हुआ माइनस, ये क्या है पी, ये है पी, तो पी पी की मल्टीप्लाई जब पी से करते हैं तो क्या बनता है पी का स्क्वायर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, माइनस का सात, माइनस का चार पी एंड प्लस का सात पी क्यू, तो क्या बना माइनस का सात चौके अट्ठाईस, ये है पी, ये है पी, यानी पी का स्क्वायर और साथ में क्या है क्यू, तो क्यू एज इट इज़, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं आपको समझ में आ रहा होगा, अगर कुछ भी समझ में नहीं आता तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चार की मल्टीप्लाई करने में तीन के साथ, तो क्या बना चार तिया बारह, पी की ये है पी की थ्री और ये है पी की वन, तो पी की तीन और एक क्या बना पी की चार। ये देखो इस चार पी की मल्टीप्लाई करनी जीरो के साथ, जब हम किसी भी नंबर की मल्टीप्लाई जीरो के साथ करते हैं तो क्या बनता हमारा आंसर जीरो। तो जैसा आप देख सकते हैं हमारा पहला आंसर, पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। अब हम करते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में क्या है चलिए देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में कह रहा है निम्नलिखित बहुपद बहुपदी युग्मों के रूप में लंबाई एवं चौड़ाई रखने वाले आयतों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखो हमारे पास कुछ आयत के क्षेत्रफल दे रखे हैं, ठीक है, और आयत का क्षेत्रफल क्या होता है आपको पता ही होगा। आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणा में चौड़ाई, ठीक है। तो हमारे पास एक तो क्या है लंबाई है और एक क्या है चौड़ाई है, तो ये है लंबाई और ये है चौड़ाई। तो ये भी इसका आंसर क्या होगा हमारा, मतलब क्षेत्रफल क्या निकलेगा, इसका क्षेत्रफल निकलेगा पी क्यू, क्योंकि हमें हमें क्या किया क्या किया, सिंपल मल्टीप्लाई की है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिंपल मल्टीप्लाई करनी है। अगला क्वेश्चन है दस एम और पाँच एन, तो क्या करना, सिंपल मल्टीप्लाई, यानी पाँच की गुणा किसके साथ, दस के साथ, तो क्या बना, पाँच ढाई पचास एम एन। अगला बीस एक्स स्क्वेयर और पाँच वाई स्क्वेयर, तो बीस की जब मल्टीप्लाई पाँच से करेंगे तो क्या बनेगा, बीस पंजे सौ, और ये है एक्स स्क्वेयर, तो x square as it is, ये है वाई स्क्वेयर, ये है y square as it is, ठीक है। अगला फोर एक्स तीन एक्स स्क्वेयर, तो चार की मल्टीप्लाई जब तीन से करें तो आंसर क्या आएगा, चार तिया बारह, ये एक्स की वन है और ये एक्स की टू है, तो क्या बना एक्स की थ्री। अगला चार एम एन, सॉरी तीन एम एन चार एन पी, तो जब तीन की मल्टीप्लाई चार के साथ करेंगे तो क्या बनेगा, बारह, और एम की मल्टीप्लाई देखो ये है एम, ये है एन, तो एम तो एज it is और एन का स्क्वायर और साथ में क्या है पी, तो पी एज इट इज़, ठीक है। तो वैसे हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या होगा, कंप्लीट। अब हम करेंगे तीसरा क्वेश्चन। तो बच्चों अब देखते हैं थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन में क्या है, गुणनफलों की सारणी को पूरा कीजिए। प्रथम एक पदी, द्वितीय एक पदी, ठीक है। तो सिंपल हमें कुछ नहीं करना, हमें सिंपल मल्टीप्लाई करनी है। जैसे दो एक्स है यहाँ पे, यहाँ पे क्या है दो एक्स, तो जब दो एक्स की गुणा जब दो एक्स के साथ करते हैं तो आंसर क्या आता है, फोर एक्स स्क्वेयर, ठीक है। यहाँ क्या है दो एक्स, यहाँ क्या है माइनस का पाँच वाई, तो जब पाँच की गुणा दो के साथ करेंगे तो आंसर क्या आएगा, माइनस का दस एक्स वाई, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे माइनस का दस एक्स वाई। यहाँ देखो ये क्या है दो एक्स, ये है तीन तीन एक्स स्क्वेयर, जब तीन की गुणा जब दो के साथ करें तो आंसर क्या आएगा छः, और एक्स की गुणा जब एक्स स्क्वेयर के साथ हुई तो छः एक्स स्क्वेयर। जैसे देखो एक मिनट मैं समझाता हूँ आपको, ये ऐसे करना है। एक बात और बच्चों, पिछले क्वेश्चन में हमारा जो पहला क्वेश्चन किया है उसका जो फोर्थ पार्ट है उसमें माइनस आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो आप देख लेना क्योंकि मैंने ध्यान नहीं दिया, तो आप देख लेना एक बार अच्छे से। हाँ तो जैसे देखो एक बार, ये देखो हमें क्या करना है यहाँ पे, इस पाँच की मल्टीप्लाई एक बार किसके साथ है, दो एक्स के साथ। तो आंसर क्या होगा हमारा, देखो पाँच माइनस का पाँच वाई गुणा करनी है दो एक्स के साथ, तो क्या होगा पाँच दूनी दस और माइनस का ये है वाई ये है एक्स, तो क्या बना एक्स वाई। तो हमारा आंसर क्या होगा यहाँ पे माइनस का दस x y, as it is है सिंपल, माइनस का पाँच वाई और माइनस का पाँच वाई, तो माइनस माइनस प्लस और पाँच पाँच पच्चीस वाई है तो वाई का स्क्वेयर। ये सब लिखने हमें यहाँ पे जो सारणी दी हुई है यहाँ पे लिखनी है, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। और ऐसे ही देखो सात एक्स स्क्वेयर वाई, तो पहले किसके साथ मल्टीप्लाई, इसके साथ दो एक्स के साथ, फिर सात एक्स स्क्वेयर वाई की मल्टीप्लाई पाँच वाई के साथ यहाँ पे, फिर इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, फिर इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, ठीक है। I hope समझ में आ गया आपको, ठीक है। तो चलो फोर्थ क्वेश्चन करते हैं हम। मैं मान लेता हूँ थर्ड क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया, इसलिए हम फोर्थ क्वेश्चन करते हैं। चलो देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन में क्या है, ऐसे घना आकार बक्सों का आयतन ज्ञात कीजिए। देखो घन क्या होता, घन घन होता हमारा क्यूब, जैसे ये होता हमारा घन जिसकी सभी साइड इक्वल होती है, ठीक है। चित्र थोड़ा गलत बन सकता है बट आप समझ लेना, ठीक है। जिसकी सभी साइड इक्वल होती है, ये है हमारे पास घन। और इसकी वॉल्यूम क्या होती है हमारे पास, इसकी वॉल्यूम होती है हमारे पास ए क्यूब, मतलब जो साइड दे रखी है उसका क्यूब कर देंगे हम, ठीक है। उससे क्या निकलेगा हमारा आयतन, आयतन क्या होता है वॉल्यूम, ठीक है, आयतन होता है हमारा वॉल्यूम। हाँ, तो मान लियो अगर इसकी हम साइड हमारे पास छः है तो हम क्या करेंगे, छः गुणा में छः गुणा में छः, क्योंकि ये क्या है तीन बार है ना, तो इसलिए इसकी मल्टीप्लाई भी क्या बार करेंगे तीन बार। तो आंसर क्या होगा हमारा छः छः छत्तीस, छत्तीस ठीक है दो सौ सोलह, ये हमारा क्या हो जाएगा वॉल्यूम, ठीक है। ऐसे ही करनी है। चलो फर्स्ट क्वेश्चन देख, फर्स्ट पार्ट देखते हैं इसका। फर्स्ट पार्ट में क्या बताया गया है, एक तो साइड हमारे पास पाँच ए, दूसरी है तीन ए का स्क्वायर, तीसरी है सात ए का ए की फोर। तो क्या आंसर होगा हमारा बच्चों, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह सत्ते पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, ये है ए पावर एक, ए की पावर एक, ए की पावर दो, ए की पावर चार। तो टोटल पावर कितनी हमारे पास है, एक और दो तीन, तीन और चार सात, यानी ए की पावर सात। तो ये क्या होगा हमारा आंसर, ठीक है।
अगर बच्चों कुछ भी समझ में नहीं आता तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ ताकि मैं अच्छे से और समझा सकूँ। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। सात दो पी दो पी चार क्यू आठ आर, तो क्या करेंगे, सिंपल मल्टीप्लाई, चार दूनी आठ, आठों आठों चौंसठ, तो चौंसठ पी क्यू आर, ये क्या हो गया हमारा आंसर। ठीक है, सभी क्वेश्चन ऐसे ही करने हैं। अगला देखो थर्ड पार्ट इसका, एक्स वाई दो एक्स स्क्वेयर वाई एंड दो एक्स वाई का स्क्वेयर। चलो हम्म, दो दूनी चार, सबसे पहले सबसे पहले हम जो नंबर दिए हुए ना उसकी मल्टीप्लाई करनी होती है, फिर करेंगे वेरिएबल की, ये है एक्स स्क्वेयर, एक्स की पावर एक, एक्स की पावर दो, एक्स की पावर एक, तो कितना कितना बना एक्स की पावर चार, ये है एक, ये भी एक, ये है दो, यानी वाई की पावर भी चार। ठीक है, ये हमारा क्या हो गया आंसर। अब करते हैं फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट है A two B three C, तो इसमें क्या करेंगे, सिंपल मल्टीप्लाई, तो करो तीन दूनी छः, ये A B C, A B C as it is, तो ये क्या हो गया हमारा आंसर। आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा। तो, तो चलिए लास्ट क्वेश्चन करते हैं, पांचवा क्वेश्चन। ठीक है, तो बच्चों फिफ्थ क्वेश्चन में हमें क्या करना है, सिर्फ मल्टीप्लाई करनी है। ठीक है, तो चलिए लास्ट क्वेश्चन ही और करते हैं। पहला पार्ट क्या है इसका, पहला पार्ट कह रहा है X Y Y Z and Z X, तो सिंपल क्या करनी, मल्टीप्लाई, ये एक्स है और एक एक्स ये रहा, तो क्या हुआ एक्स की दो, वाई है वाई ये रहा तो वाई की दो, जेड है जेड ये रहा तो जेड की दो, ये क्या हो गया हमारा आंसर। तो सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट क्या कहता है, ए माइनस ए का स्क्वायर एंड ए की क्यूब। देखो मल्टीप्लाई करनी है तो पावर देखेंगे, इसकी पावर एक है, इसकी दो है, इसकी तीन है, तो एक और दो तीन, तीन और तीन छः, यानी ए की पावर छः और ये माइनस है तो माइनस, ठीक है, यानी माइनस ए की पावर छः। अब करते थर्ड थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में क्या है, दो चार वाई आठ वाई का स्क्वेयर एंड सोलह वाई क्यूब। ठीक, ये है फोर्थ थर्ड पार्ट। तो चार दूनी आठ गुणा में आठ वाई का स्क्वेयर गुणा में है सोलह वाई क्यूब।
तो अब इनकी करेंगे मल्टीप्लाई, आठ की जब आठ की में सात मल्टीप्लाई तो क्या आंसर है, चौंसठ वाई का स्क्वायर गुणा में है सोलह वाई थ्री। तो आंसर क्या हो हमारा, जब इनके मल्टीप्लाई करेंगे सोलह और चौंसठ की तो क्या होगा एक हज़ार चौबीस, और वाई का स्क्वायर ये रहा, वाई की क्यूब आ रही, तो टोटल बना वाई की फाइव। तो आज होगी हमारी एक्सरसाइज कंप्लीट। बच्चों अगर video pasand aayi आपको तो like share and channel को subscribe ज़रूर करें। और अब हम मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।